हेलो, we are from Adhyanix बच्चपन से एक identity की बारे में हम सुनते आ रहे हैं a plus b square is equals to a square plus 2ab plus b square बट यह आया कहां से उसके लिए उसको साबीत करने के लिए उसको प्रूफ करने के लिए मैंने एक यहां पे square लिया है यह square है आपका एक ठीक और उस square के side length को मैंने दो भागों में बाट दिया पहला पार्ट a दूसरा पार्ट b वैसे ही मैंने इधर वाले पार्ट को भी दो बराबर भागों में बाटा a और b सो हम जानते हैं कि area of square कैसे निकालते हैं area of square इस side square सो side मेरा क्या है भाई a plus b so a plus b whole square इस ही square की area को अगर हम इस चार पार्ट जो मैंने चार पार्टों में ये square बढ़ चुका है अगर इन चार पार्टों का area मैं निकाल दूँ और उसको जोड दूँ सो ये square का area मिलेगा मुझे so area of square again area of first part plus area second part plus area of third part plus area fourth part so आपका area of first part कैसे में निकालेंगे हम side into side so a into a second part b और ये part आपका a है so b into a third part का area this part is b and this part is a so b into a ये मैंने यहां लिख दिया and the fourth part इसका area हम कैसे निकालेंगे ये part आपका b है और ये भी part आपका b है so b into b so अब मेरा resultant क्या हैगा a square plus ba a plus a b plus ba square इसको जब मैंने sum करके लिखा तो मेरे पास क्या है a square plus 2ab plus ba square क्या ये दोनों एक ही square के area के बारे में हम बात करें जी हाँ ये दोनों एक ही square का area है so क्या हम यहां से लिख सकते हैं क्या a plus ba square is equal to a square plus 2ab plus ba square हाँ क्योंकि दोनों सेम square के area की बात कर रहे हैं तो यहां से हमारे पास आ गया a plus b whole square is equal to a square plus 2ab plus b square यहां से हमने prove कर दिया कि जी हाँ a plus b whole square is equal to यह होता है थैंक यू